असलाम लेकुम मैं विल्केम बैक टो मैं चैनल आज की इस वीडियो में हम फ्रोजन पकोड़े बनाएंगे लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते हैं यहां भी मैंने डेड़ कप जतना बेसन लिया है अब इसमें नमक डालेंगे हसमेशाइका एक टीस्पून लाल मुर्श का पाउडर डालेंगे एक टीस्पून सापित जीरा दो कटी हुई हरिमेश डालेंगे एक मीडियम साइस की प्यास के टीवी डालेंगे सापत दनिया डालेंगे एक टी स्पून एक टेबिल स्पून हरा दनिया डालेंगे कटा हुआ अब यह सब को पानी से मिक्स कर लेंगे अब हम इन पकोडों को फ्राइ करेंगे और फ्राइ करने से पहले मैंने इसमें दो चुरकी बेकिंग सोडा डाल से इसे को पांच मिनट तक फ्राइ करेंगे अब ही इन पकोडों को हाफ प्राइ करना है क्योंके बात मैं हम इनको काट के फ्राइ करेंगे इस स्टेच पे अगर आप चाहें तो इन पकोडों को फ्रीज कर देंगे और इनको एक दो वीक तक फ्लीस किया जा सकता है लेकिन मुझे अभी बनाने हैं तो मैं इनको काट कर फ्राइ करूँगी काटने के बाद अब इन पकोनों को मज़ीद पांच मिनट तक फ्राइ करेंगे लो फ्लेम पे फ्रोजन पकोड़े हमारे तयार हैं अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सबस्क्राइब जरूर कर दें मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए अलाहापस आप भी इस रेसिपी को जरूर ट्राय कीजेगा और मुझे कमेंट्स में फीडबैक दीजेगा